अस्सलाम वालेकुम। आज की recipe हम बनाने वाले हैं breakfast recipe है और साथ में हम बनाएंगे मीठा अंडा। इसको स्वीट egg भी बोल सकते हैं breakfast के लिए और ये बहुत ही अमेजिंग रेडी होता है। तो गाइस इसके लिए हमने यूज़ किया है डेढ़ चम्मच ऑयल। आप घी भी ले सकते हो, असली घी भी ले सकते हो। इसके अंदर तीन टेबलस्पून मिल्क है, ये नॉर्मल रॉ मिल्क भी आप यूज़ कर सकते हो और अगर आपके पास डब्बे का है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। ये टू टेबलस्पून शुगर है, आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हो, आपके टेस्ट के हिसाब से आप कितना मीठा लेते हो, तो ये इसके हिसाब से नॉर्मल बनेगा। उसके बाद हम इसके अंदर दो अंडे जो हैं वो तोड़ कर डाल देंगे और ये breakfast के लिए बहुत ज़बरदस्त होता है। बच्चे भी इसे बहुत शौक से खाते हैं। बच्चों को आप breakfast में भी दे सकते हो, साथ में लंच में भी आप इसको दे सकते हो। तो इसके अंदर मैंने चारों इंग्रेडिएंट ऐड कर दिए हैं, egg भी, मिल्क भी, साथ में शुगर भी और ऑयल भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसका चम्मच चलाते रहना है, लो फ्लेम में आपने इसको पकाना है और जब तक चलाना है जब तक ये जो इसका कंसिस्टेंसी है वो एकदम गाढ़ी ना हो जाए और हल्का हल्का ऑयल ना नज़र आने लगे। अब आप चेक कर सकते हो कि साइडों में ऑयल नज़र आना शुरू हो गया है और बिल्कुल अंडे को छोड़ दिया है पैन ने। तो आपने ऐसे ही बनाना है। अगर आप इसको नॉन स्टिक पैन में बनाओगे तो ज़्यादा बेटर है क्योंकि ये चिपकेगा नहीं। अदरवाइज़ अगर आप इसको नॉर्मल पैन में बनाओगे तो ये कम ऑयल में बना है, ये फिर चिपकना शुरू हो जाएगा। तो जो लोग बहुत कम ऑयल खाते हैं और अंडा अगर नॉर्मल नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से इसको बना के देखेंगे तो ये फाइव टू टेन मिनट्स में रेडी हो जाता है और बहुत सिंपल recipe और बहुत आसान है। चार ही सिंपल इंग्रेडिएंट है आप जिससे तैयार कर सकते हो और हर बंदा इसे खा सकता है। लाइक बच्चों को भी आप इसको दे सकते हो, दो साल से छोटे बच्चे भी हैं तब भी आप इसे उन्हें दे सकते हो, बड़े सब खा सकते हैं। सो ये बहुत ही मज़े का बना है और ऑलमोस्ट ये रेडी हो गया है। अब मैंने चूल्हा बंद कर दिया है, उससे मैंने डिश आउट कर दिया है। आप इसको बना के देखिएगा और इसको ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। साथ में आपको recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब मारो। अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी recipe के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।